हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बात करेंगे KP Astrology के थ्रू हम किस तरीके से Divorce या फिर second marriage के जो प्रोस्पेक्ट्स हैं उनको कैसे स्टडी करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज का ये जो चार्ट है, पहले मैं आपको डिटेल्स नोट करा दूं इसकी। इसमें देखिए, ये 1 मार्च जो है 1 मार्च 1986 रात के 8:30 बजे, और ये चंडीगढ़ का बर्थ है। तो इसमें जातक का क्या है कि इसमें जातक की री मैरिज के लिए क्वेश्चन आया था। दरअसल उसका Divorce हो चुका है और री मैरिज का उसका क्वेश्चन था कि मेरी क्या री मैरिज होगी। तो इसमें हम स्टडी करते हैं, देखते हैं कि हमें किस तरीके से पहले फाइंड आउट करना है कि क्या उसके चार्ट में री मैरिज के योग हैं, और साथ ही साथ हमने ये भी देखना है कि उसके Divorce के ऐसे कौन से एस्पेक्ट्स थे कि Divorce उसका हुआ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें हमारी जो प्रेफरेंस रहती है वो 7th house को लेकर रहती है, क्योंकि 7th house ही मैरिज का हाउस है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि द्विस्वभाव राशि यानी कि डुअल जो नेचर राशि है वो है मीन राशि, और यहाँ पर मरकरी प्लेनेट पॉजिटिव है। ठीक है। अब मरकरी जो है, मरकरी डुअलिटी के लिए जाना जाता है, यानी कि मल्टीपल रिजल्ट्स के लिए जाना जाता है, और यहाँ पर इसके 7th house में होने की वजह से उसने मल्टीपल इवेंट्स यानी कि 7th house related यानी कि मैरिज रिलेटेड इवेंट्स को ये यहाँ पे प्रॉमिस कर रहा है कि इस जातक की dual marriage होगी, दो या दो से ज़्यादा। तो फिलहाल ये अभी second marriage के लिए इसका क्वेश्चन है। तो पहले हम इसके क्वेश्चन को एनालाइज करने से पहले मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पर जो है इसके Divorce के कैसे कैसे इंडिकेशंस बनते हैं और किस हिसाब से हमें स्टडी करने हैं। तो ये 7th house है। 7th house का जो कस्पल सब लॉर्ड हम यहाँ से देखेंगे, कस्पल सब लॉर्ड मरकरी है। देखो, मरकरी ने यहाँ पे पहला जो प्रॉमिस है वो पूरा कर दिया कि 7th house ही मरकरी से रिलेटेड है। तो मरकरी जो है अपना रिजल्ट तो 7th house से रिलेटेड देगा ही देगा, यानी कि जो है मल्टीपल मैरिजेस के संभावना यहाँ पे वो पक्की कर रहा है। तो मरकरी जो है, मरकरी को अब हम देखते हैं 7th जो कस्पल सब लॉर्ड है वो मरकरी यहाँ पे क्या इंडिकेट कर रहा है। तो ये देखिए, सेकंड हाउस यहाँ पे इंडिकेट है, फिर 6th house indicate है, 5 और 1 और 10। देखिए, सक्सेसफुल मैरिज के लिए 2, 7, 11 हाउसेज होने बहुत ज़रूरी हैं, पर यहाँ पर 6th house यानी कि 7th house of the marriage से जो 6th house back जो हमारा 12th house होता है, 7th house से 6th house 12th house होता है, तो 6th house का यहाँ पर होना और 11th house का ना होना, यानी कि 10 हाउस है, 11 नहीं है यहाँ पे, तो यहाँ पर ये जातक की ये कंडीशन दिखाता है कि इसका Divorce होगा और मैरिज सक्सेसफुल नहीं रहेगी। ठीक है, अब हमें ये चेक करना है कि जो 7th house Lord है, 7th house Lord यहाँ पे क्या इंडिकेट कर रहा है। 7th house Lord देखिए जो जुपिटर है वो 7 5 4, यानी कि हमने मरकरी को देखा तो वहाँ भी 5 था और जो जुपिटर था वो भी 5 को लेके 5 और 7 को लेके इंडिकेट कर रहा है। तो ये एक पॉसिबिलिटी दिखा रहा है कि इसका कहीं ना कहीं लव रिलेशन है और वो लव रिलेशन को ये मैरिज में कन्वर्ट करना चाहता है। ठीक है, अब देखते हैं कि जो 7th house Lord है जुपिटर, वो यहाँ पे सन और वीनस के साथ कंजंक्शन में है। तो वीनस यहाँ पे क्या इंडिकेट कर रहा है, देखिए 5 6 4 7 2 9, यहाँ पे 7 भी है, यहाँ पे 5 भी है और यहाँ पर 9 भी है। अब 9 को हम सबसे पहले यहाँ पे समझेंगे कि 9 यहाँ पे क्या इंडिकेट कर रहा है। देखिए 7th house जो होता है मैरिज का हाउस है और किसी हाउस से थर्ड हाउस जो होता है उस रिजल्ट्स को बढ़ाता है। तो यानी कि 7th house अगर मैरिज हाउस है तो second marriage की अगर पॉसिबिलिटी देखी जाएगी तो उससे थर्ड हाउस से देखी जाएगी। तो थर्ड हाउस यानी कि 9th house जो है वो 7th house के साथ यहाँ पर पूर्ण रूप से एक सिग्निफिकेशन दिखा रहा है, जो कि ये 9 यहाँ पर है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम समझ चुके हैं कि अब देखिए 9 भी हमारे पास आ गया है, तो इसके जो है मैरिज के जो चांसेस हैं वो पक्के हैं। ठीक है, ये देखिए 5 भी है, 7 भी है और 9 भी है। सारे हाउसेज इसके पास जो लव मैरिज को रिलेटेड हाउसेज होते हैं वो इसको मिल चुके हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स हमने देखा कि किस तरीके से हम second marriage को हम देखेंगे और यहाँ पर हम जो Divorce से रिलेटेड कंडीशंस होती हैं वो हम किस तरीके से देखेंगे। ठीक है, तो सारा कुछ ये सब एनालाइज करने के बाद ही हम second marriage की पॉसिबिलिटीज़ को चेक करेंगे कि second marriage की पॉसिबिलिटीज़ हैं कि नहीं हैं। अब जो इसकी जो मैरिज हम देखेंगे कि मैरिज कब होगी, उसके लिए हमें जो दशा को एक बार चेक करना पड़ेगा। दशा में यहाँ पर जो अभी फ़िलहाल दशा चल रही है उसकी, ये मरकरी केतु केतु का एक पीरियड चल रहा है। तो यहाँ पे केतु को देखें, मरकरी को देखें, पहले मरकरी यहाँ पे मैरिज इंडिकेट नहीं कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे वीनस जो है वीनस इंडिकेट कर रहा है और केतु भी इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। मगर यहाँ हमें 11 की ज़रूरत है क्योंकि 11 जो है सक्सेस दिलाता है, यानी कि मटेरियलाइजेशन ऑफ डिज़ायर्स दिलाता है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि ये जो एक अक्टूबर से लेके 13 अक्टूबर 15 अक्टूबर का एक फेस जो आ रहा है मून का, तो इस फेस में इसके मैरिज के चांसेस पूरे हैं। तो फ्रेंड्स, I hope आपको ये मेरी पोस्ट पसंद आई होगी। मेरे साथ जुड़े रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव पोस्ट का मज़ा लेते रहिए। Thank you.